Hello children, welcome to CBSE online audio video lessons. Myself Suman Gupta, your Hindi teacher from Seth Vidya Mandir English High School, CBSE, Vasai. Children, today we will start new lesson from Hindi literature. Lesson number 11, lesson name चावल की रोटियाँ। पाठ शुरू करने से पहले पाठ का परिचय जान लेते हैं। चावल की रोटियाँ एक वर्मी बाल नाटक है। वर्मी वर्तमान में म्यांमार देश, बाल नाटक बच्चों का नाटक, जिसे श्री पी ओंग खिन ने लिखा है। नाटक का मुख्य पात्र, मुख्य पात्र मतलब मेन कैरेक्टर कोको है। चावल की बनी रोटियाँ अकेले खाना चाहता है, परंतु इसमें वह कामयाब नहीं हो पाता, क्योंकि एक एक करके उसके दोस्त उसके घर पर आते हैं और वह उनसे रोटियाँ छिपा लेता है। वह चाहता है कि जब सब जाएं तब वह अकेले रोटियाँ खा सके, परंतु घटनाक्रम क्रम कुछ इस तरह से बदलता है कि उबातून जो फूलदान बदलने आया था, फूलदान मतलब फ्लावर वास, फूलदान के साथ साथ रोटियां भी ले जाता है। शुरू करते हैं बच्चों, चावल की रोटियां। पात्र परिचय, कौन कौन से पात्र हैं, कैरेक्टर हैं नाटक में। कोको आठ साल का वर्मी लड़का, थोड़ा मोटा। नीनी नौ साल की वर नौ साल का वर्मी लड़का, कोको का दोस्त। तिनसु आठ साल का वर्मी लड़का, कोको का दोस्त। मिमी सात साल की वर्मी लड़की, कोको की दोस्त। उबातून जनता की दुकान का प्रबंधक, दुकान का मैनेजर। इसका अभिनय कोई लंबे कद का लड़का नकली मूछें और चश्मा लगाकर कर सकता है। एक सादा कमरा, दीवारों पर बांस की चटाइयाँ, बांस की चटाइयाँ जिसे चिक भी कहते हैं, धूप ना आए इसलिए लगाते हैं। एक दीवार के सहारे रखी अलमारी, अलमारी के ऊपर एक रेडियो, चाय की केतली, कुछ कप और खाली गुलाबी फूलदान फ्लावर बास रखा है। कमरे के बीच फर्श पर एक चटाई बिछी है, जिसके ऊपर कम ऊंचाई वाली गोल मेज रखी है। दो दरवाजे, एक दरवाज़ा पीछे की ओर खुलता है और दूसरा किनारे की ओर। पंछियों यानी कि पक्षियों के चहचहाने के साथ साथ पर्दा उठता है। दूर कहीं मुर्गा बांग देता है, मुर्गे की आवाज़ आती है, कुत्ता भौंकता है, कहीं प्रार्थना की घंटियां बजती हैं, मतलब सुबह का समय हो गया है।
कोको आता है, जम्हाई लेकर अपने को सीधा करता है। क्या कहता है कोको? माता पिता धान लगाने खेतों में चले गए हैं। जब तक माँ खाना बनाने के लिए लौट कर नहीं आती, मुझे घर की देखभाल करनी है। हम्म देखता हूँ माँ ने नाश्ते में मेरे लिए क्या बना कर रखा है। वह अलमारी की तरफ़ जाता है। वह कौन? कोको। और उसे खोल कर देखता है। एक तस्तरी निकाल कर देखता है। तस्तरी मतलब खाना रखने के लिए प्रयोग की जाने वाली प्लेट। कि चावल की चार रोटियाँ हैं। वह होठों पर जीभ फेरता है और मुस्कुराता है मतलब उसकी मनपसंद चीज़। कोको, आहा, मज़ा आ गया, चावल की रोटियाँ, मेरी मनपसंद चीज़। वह पेट मलता हुआ रोटियों को मेज पर रखता है और बैठ जाता है। कोको, आज तो डट कर नाश्ता होगा। डट कर मतलब एकदम पेट भर के नाश्ता होगा। वह रोटी उठाकर मुँह में डालने लगता है, तभी कोई दरवाजे पर दस्तक देता है। दस्तक देना मतलब दरवाज़ा खटखटाना। निनी निनी दस्तक देती है। कोको, ए कोको, दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ निनी। कोको कहता है, गजब हो गया, यह तो भुक्खड़ नीनी है। भुक्खड़ मतलब बहुत भूखा। उसकी नज़र में रोटियाँ पड़ी तो ज़रूर मांगेगा, मैं इन्हें छिपा छिपा देता हूँ। निनी, दरवाज़ा खोलो कोको, तुम क्या कर रहे हो, इतनी देर लगा दी। कोको कहता है, मैं इन्हें कहाँ छिपाऊँ, कहाँ छिपाऊँ। रेडियो की तरफ़ देखकर मैं तस्तरी को रेडियो के पीछे छुपा दूँगा। ज़ोर से, अभी आता हूँ निनी, जरा रुको। कोको, आओ निनी, अंदर आ जाओ। निनी अंदर आता है। निनी कहता है, दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों लगाई? कोको, कुछ खास नहीं, मैंने अभी अभी नाश्ता किया और मुंह धोने लगा था। बोलो, सुबह सुबह कैसे आना हुआ? निनी कहता है, क्या यह मत कहना कि तुम भूल गए थे, परीक्षा के बारे में रेडियो पर खास सूचना आने वाली है। खास सूचना मतलब इम्पोर्टेंट न्यूज़ आने वाली है। कोको, लेकिन तुम्हारे घर भी तो रेडियो है। निनी, वह खराब है, इसलिए सोचा तुम्हारे रेडियो पर सुनूंगा। निनी गोल मेज के पास बैठ जाता है। बच्चों, रेडियो वर्तमान समय में कम प्रयोग होता है। पहले रेडियो का चलन बहुत था, जिसमें समाचार, गाने सुने जाते थे। निनी, रेडियो उठाकर यहीं ले आओ ताकि हम आराम से लेटे लेटे सुन सकें। निनी कोको से कहता है। कोको, निनी हमारे रेडियो में कुछ खराबी है। ऐसा क्यों कहता है कोको? क्योंकि उसने रेडियो के पीछे चावल की रोटियां छिपा कर रखी हैं। निनी, आओ कोशिश करके देखें, मैं उठाकर ले आता हूँ। निनी अलमारी की तरफ जाने लगता है। कोको, नहीं नहीं निनी, इसे मत छूना, छुओगे तो करंट लगेगा। निनी रुक जाता है। निनी, मैंने तो इसे छू ही लिया था। भाई, मैं वह खबर ज़रूर सुनना चाहता हूँ। तीनसू के घर जाता हूँ। तुम आओगे? कोको, नहीं। अच्छा फिर मिलेंगे। निनी तेज़ी से बाहर निकल जाता है। कोको, गहरी सांस लेकर बाल बाल बचे। अब चलकर नाश्ता किया जाए। मेरे पेट में चूहे दौड़ने लगे हैं। पेट में चूहे दौड़ना मतलब बहुत तेज भूख लगना। कोको तस्तरी उठाकर मेज के पास आता है। एक रोटी उठाकर खाने लगता है। तभी दरवाजे पर दस्तक सुनाई देती है। फिर से कोई दरवाज़ा खटखटाता है। कोको तस्तरी नीचे रखकर, जाने अब कौन आ टपका। मिमी आती है, कहती है, कोको दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ मिमी। कोको, बाप रे, यह तो मिमी है, उसे चावल की रोटियाँ मेरी ही तरह बहुत अच्छी लगती हैं और वह हमेशा भूखी होती है। मुझे रोटियाँ छिपा देनी चाहिए, लेकिन कहाँ? वह तो कुछ खाने की चीज़ ढूँढने के लिए सारे कमरे की तलाशी लेगी। मिमी फिर दरवाज़ा खटखटाकर, कोको दरवाज़ा खोलो ना, इतनी देर क्यों लगा रहे हो? बच्चों, पाठ का शेष भाग पार्ट टू में देखेंगे, तो इसके बाद ज़रूर देखिए इस पाठ का पार्ट टू। धन्यवाद।